नमस्कार, apka akhbar के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं हूं pradeep singh. दक्षिण में एक द्वार जो भारतीय जनता पार्टी का था karnataka का, वो गिर चुका है या कहें बंद हो चुका है। पूरी तरह से बंद भले न हुआ हो, लेकिन सत्ता की दृष्टि से देखें और चुनावी राजनीति में सत्ता का बड़ा महत्व होता है। अगर karnataka BJP जीती होती तो इस समय परिस्थिति उसकी दूसरी होती। ऐसा नहीं है कि karnataka की हार से कोई 2024 पर असर पड़ने वाला है, लेकिन राज्यों के चुनाव पर निश्चित असर पड़ता है जो पास में होते हैं। और सबसे नज़दीक अगर इस समय कोई चुनाव है तो वह है telangana का, दक्षिण के दूसरे राज्य का, जहां BJP उम्मीद कर रही है कि उसका एक नया द्वार दक्षिण में खुलेगा। telangana में द्वार खुलेगा कि नहीं पता नहीं। एक बात तय मानकर चलिए कि नतीजा कुछ भी आए, भारतीय जनता पार्टी वहां एक मुख्य प्लेयर होगी telangana की राजनीति में। telangana की राजनीति kcr यानी बीआरएस, भारतीय राष्ट्र समिति जो पार्टी है, सत्तारूढ़ दल है वो, और भारतीय जनता पार्टी, मुकाबला इन दोनों के बीच में होगा। किसको कितनी सीटें मिलेंगी पता नहीं। BJP की समस्याएं वहाँ कई हैं, कोई एक समस्या नहीं है, लेकिन उन समस्याओं में इजाफा कर दिया है, उन समस्याओं में बढ़ोतरी हो गई है karnataka की हार से। अब आप कह सकते हैं karnataka karnataka है, telangana का उससे क्या संबंध, लेकिन हार जीत का संबंध होता है सेंटिमेंट पर। सेंटिमेंट पर जो असर पड़ता है वो असर telangana में हुआ है। telangana में पार्टी का अपना जनाधार बहुत नीचे तक नहीं है, उसको पिछले 5 साल में खड़ा करने की, बनाने की कोशिश हुई है। ये 2019 के लोकसभा चुनाव के बाद BJP को ये समझ में आया कि telangana उसके लिए एक नया स्टेट हो सकता है जहां उसके सत्ता में आने की संभावना है, और दक्षिण का राज्य होने की वजह से उसके लिए ये और ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। telangana में 17 सीटें हैं लोकसभा की, जिनमें से 4 19 में जीती थी BJP, और वो 4 सीटों से ज़्यादा भी हो सकता था, ये संख्या 6 और 7 भी पहुंच सकती थी अगर भारतीय जनता पार्टी ने और ज़्यादा थोड़ी ताकत लगाई होती। लेकिन उस समय भाजपा के नेताओं को लग रहा था कि यहाँ ज़्यादा संसाधन लगाने का, ज़्यादा समय लगाने का कोई बहुत ज़्यादा फ़ायदा नहीं होने वाला है। फिर भी 4 सीटें मिली, 17 में 4 सीटें बुरी बात नहीं है, बहुत अच्छी शुरुआत है। लेकिन विधानसभा चुनाव में उससे पहले हो गए थे, उसमें उस पार्टी को कुछ नहीं मिला था, इस वजह से लोकसभा चुनाव में ज़्यादा उम्मीद नहीं थी पार्टी को। लेकिन उसके बाद जो बाई इलेक्शन हुए, 3 बाई इलेक्शन, उसमें जीत, और ग्रेटर हैदराबाद म्युनिसिपल कॉरपोरेशन का जो चुनाव हुआ उसमें भाजपा की भारी जीत। भारी जीत से मतलब वो सत्ता में नहीं आ गई, लेकिन जीरो से कहाँ तक पहुँच गई, कई गुना जो उसका विस्तार हुआ, उसने पूरे telangana के लोगों का ध्यान भारतीय जनता पार्टी की तरफ खींचा। उसके अलावा etalarajender, जो kcr का राइट हैंड माने जाते थे, दाहिना हाथ माने जाते थे, सबसे करीबी, सबसे विश्वस्त माने जाते थे, प्रदेश के वित्त मंत्री थे, उनका और kcr का झगड़ा हो गया। झगड़ा इतना बढ़ा कि उनके खिलाफ तमाम केस दर्ज हो गए, उनको भागकर दिल्ली आना पड़ा और आखिर में उन्होंने पार्टी छोड़ दी, भारतीय जनता पार्टी ज्वाइन की, विधानसभा से इस्तीफा दिया, बाई इलेक्शन लड़े और भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर जीत गए। तो हुजूराबाद से उनकी जो जीत है विधानसभा चुनाव की उपचुनाव में, उसने BJP के प्रति लोगों का नज़रिया बदला और BJP को लगा कि संभावना बड़ी है और अब मेहनत करने की ज़रूरत है। BJP उससे पहले से भी कर रही थी मेहनत, लेकिन उसको तेज़ कर दिया, उस प्रक्रिया को तेज़ कर दिया भारतीय जनता पार्टी ने। लेकिन भारतीय जनता पार्टी काफ़ी कुछ निर्भर है telangana में बीआरएस और कांग्रेस से आए हुए लोगों पर। जितने ज़्यादा से ज़्यादा लोग, ऐसे लोग जिनका ज़मीन पर कुछ असर हो, ऐसे लोग आएँ तो पार्टी को ज़्यादा फ़ायदा है। ऐसे लोग आ भी रहे थे, लेकिन फिर वही karnataka का विधानसभा चुनाव का नतीजा आया, उसने इस प्रोसेस पर फ़िलहाल रोक लगा दी है, या कहें इस प्रोसेस को धीमा कर दिया है, या एक तरह से जो है सस्पेंड कर दिया है। जो लोग आना चाहते थे वो ठिठक गए हैं, रुक गए हैं। वो ज़रा हवा का रुख भांपना चाहते हैं कि हवा किस ओर बह रही है। वो इस बात का भी इंतज़ार कर रहे हैं, ख़ासतौर से बीआरएस से जो लोग आना चाहते थे, अब वो इंतज़ार करेंगे टिकट वितरण तक कि kcr उनको टिकट देते हैं या नहीं। अगर टिकट मिलने की संभावना नहीं होगी तो वो BJP के साथ आ सकते हैं। लेकिन समस्या BJP की इतनी नहीं है। BJP की 4-5 समस्याएं हैं, जिसमें दो समस्याएं बहुत बड़ी हैं। तो समस्याएं कौन कौन सी हैं? एक तो BJP की समस्या है जो karnataka में भी थी, दूसरे कई राज्यों में है, वो है राज्य इकाई में आपसी अनबन, आपसी प्रतिद्वंदिता, आपसी होड़ और उसकी वजह से अलग अलग मुद्दों पर मतभेद। वो मतभेद जब तक पार्टी फोरम में रहता है, पार्टी की बैठकों में रहता है, तब तक पार्टी को नुकसान नहीं पहुंचाता। लेकिन जब वो बाहर आने लगता है, सार्वजनिक मंच पर आने लगता है, तब पार्टी को नुकसान होना शुरू हो जाता है। पिछले दिनों राजेंद्र एटाला दिल्ली आए और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से मिले।
और उनके पास शिकायतों का पुलिंदा था प्रदेश अध्यक्ष bandi sanjay kumar के खिलाफ। उनको एतराज़ था उनके कामकाज की शैली पर और उसके अलावा जिस तरह का उनका व्यवहार है उसको लेकर। और तीसरी बात कि जो लोग बाहर से आए हैं उनको डिसीजन मेकिंग में इन्वॉल्व नहीं किया जा रहा है, उनको कोई जिम्मेदारी नहीं दी जा रही है, इससे लोगों में निराशा हो रही है। तो कुछ लोग ऐसा भी हो सकता है कि वापस चले जाएं जिन पार्टियों से आए, जिन पार्टियों मतलब बीआरएस और कांग्रेस से आए, क्या ऐसा हो सकता है? दूसरी बात, karnataka की जीत से telangana में कांग्रेस पार्टी की जो इकाई है थोड़ा उत्साहित है। हालांकि जो स्थिति है कांग्रेस की telangana में, बहुत बड़ा परिवर्तन आने वाला नहीं है, क्योंकि ये telangana है, karnataka नहीं है। यहाँ मुस्लिम मतदाता kcr की पार्टी बीआरएस और असदुद्दीन ओवैसी की पार्टी एमआईएम के गठबंधन के साथ जाएगा, वो कांग्रेस के साथ नहीं जाएगा। BJP को हराने के लिए उसको मालूम है कि अगर कोई सक्षम है तो वो kcr और एमआईएम का गठबंधन है। तो इसलिए कांग्रेस को मुस्लिम वोट का जो फ़ायदा, एकमुश्त मुस्लिम वोट का फ़ायदा karnataka में मिला था, वो telangana में नहीं मिलने वाला। तो इसलिए कांग्रेस के लिए कोई बहुत बड़ी उम्मीद नहीं है। लेकिन कांग्रेस का बढ़ना किसको नुकसान पहुंचाएगा ये इस बात से तय होगा कि कांग्रेस किसका वोट लेती है। kcr जो कांग्रेस का वोट ले गए हैं उनसे लेती है, या जो वोट एंटी kcr था BJP को जा रहा था उसमें से हिस्सा बटाती है। ये BJP के लिए एक चिंता की बात है। BJP के लिए दूसरी समस्या ये हो रही है कि जो लोग बाहर से आए हैं उनके लिए भारतीय जनता पार्टी की विचारधारा से सामंजस्य बिठाने में समय लग रहा है, उनको मुश्किल हो रही है। उनको इस तरह की भाषा, इस तरह के मुद्दों पर बोलने की और इस तरह के मुद्दों के साथ चलने की आदत नहीं रही है। उनकी जो पॉलिटिकल अपब्रिंगिंग हुई है, उनका जो लालन पालन हुआ है राजनीतिक, वो दूसरे राजनीतिक माहौल में हुआ है। इस माहौल में आकर वो कई लोग ऐसे हैं जो अपने को थोड़ा अजनबी सा महसूस कर रहे हैं। उनको लग रहा है कि वो सही जगह आए भी हैं या नहीं। और ये लोग जो आए हैं इनको ये मत समझिए कोई देवदूत हैं वो आए हैं, ये लोग इस उम्मीद में आए हैं कि सत्ता इधर आने वाली है। अब वो आएगी कि नहीं आएगी ये तो मतदाता बताएगा, लेकिन निश्चित रूप से एक उम्मीद बंधी है और उस उम्मीद के कारण लोग बीआरएस और कांग्रेस छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में आ रहे हैं। मेरा मानना है कि जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आएगा ये लड़ाई दो ध्रुवी हो जाएगी, सीधे सीधे kcr बनाम BJP की। उसमें घाटे में रहेगी सबसे ज़्यादा कांग्रेस पार्टी, जो तीसरी पार्टी है। टीडीपी का वहाँ कोई विशेष वजूद है नहीं। BJP अभी भी तय नहीं कर पाई है कि वो जनसेना से गठबंधन करेगी या नहीं करेगी। हो सकता है आखिरी समय पर गठबंधन हो भी जाए। लेकिन उसकी दो बड़ी समस्याएं जो हैं, एक जिसका जिक्र मैंने पहले किया कि जो लोग बाहर से आए हैं भाजपा की विचारधारा से सामंजस्य बिठा नहीं पा रहे हैं।
अगर सामंजस्य बिठा नहीं पाएंगे तो पार्टी का कैंपेन जो है उसमें वो धार नहीं होगी, उसका प्रभाव उस तरह का नहीं होगा। तो इसलिए समय अब बिल्कुल नहीं है भाजपा के पास। दूसरी समस्या जो है जिसकी कोई काट अभी तक भाजपा नहीं खोज पाई है, वो ये है कि telangana राज्य के गठन में kcr और उनकी पार्टी की बहुत बड़ी भूमिका रही है। telangana के मतदाताओं का एक बड़ा वर्ग है जो अब भी जिसे याद है, वो भूला नहीं है कि telangana राज्य के लिए किस तरह से kcr ने संघर्ष किया, किस तरह से आंदोलन चलाया। अगर कोई एक व्यक्ति जिसको ये श्रेय जाता है इस राज्य को, नए राज्य को बनवाने में, वो है kcr, के चंद्रशेखर राव। उनकी सबसे बड़ी भूमिका थी इस राज्य के गठन में, इस राज्य का आंदोलन चलाने में और सफलता से राज्य बनवाने में। तो उस एहसान के कारण, उनके उस अचीवमेंट के कारण, उनकी उस उपलब्धि के कारण अब भी उनसे मोह भंग उतने बड़े पैमाने पर शायद नहीं हुआ है। दूसरा, BJP के लिए समस्या ये हो रही है कि राज्य इकाई एंटी इनकम्बेंसी के लिए जो मुद्दे होने चाहिए, सरकार की विफलता के जो मुद्दे हैं, उनको प्रभावी ढंग से जनता के बीच में अभी तक नहीं ले जा पाई है जिस तरह से ले जाना चाहिए। तो अब अगर इसमें कोई ढिलाई होती है तो उसका निश्चित रूप से नुकसान होगा भारतीय जनता पार्टी को। तीसरा, ऐसी उम्मीद की जा रही है कि चुनाव की कैंपेन कमेटी बनेगी, चुनाव की मैनेजमेंट कमेटी बनेगी, उसमें बाहर से आए लोगों को महत्वपूर्ण भूमिका दी जाएगी। क्या ऐसा होगा या नहीं होगा? bandi sanjay kumar इसको पसंद करेंगे कि नहीं करेंगे? उसके अलावा पार्टी के अंदर जो होड़ लगी हुई है नेतृत्व की, इस बात की तो कोई संभावना नहीं है कि चुनाव से पहले प्रदेश अध्यक्ष के पद में कोई बदलाव होगा, लेकिन मुख्यमंत्री बनने की आकांक्षा लिए हुए, महत्वाकांक्षा लिए हुए और कई लोग हैं, उनकी भूमिका क्या होगी? वो किस तरह से चुनाव में अपनी भूमिका निभाएंगे? उनको अनुशासन में रखा जा सकेगा या नहीं? वो कितने अनुशासित होंगे एक बात, वो कितना मन लगाकर काम करेंगे दूसरी बात। तीसरा, जो लोग आने वाले थे बीआरएस छोड़कर या कांग्रेस छोड़कर, वो जो रुक गए हैं, क्या पार्टी उनको मनाने में और मनाकर अपने साथ लाने में कामयाब होगी? उसके लिए पार्टी को ये मैसेज देना पड़ेगा, ऐसा वातावरण बनाना पड़ेगा कि वो सत्ता में आ सकती है। जब तक ये वातावरण नहीं बनेगा तब तक दूसरी पार्टियों से नए लोग BJP में नहीं आएंगे। और BJP के लिए यही मुश्किल है कि उसका संगठन अभी telangana में एक तरह से कहें, अगर सर्व प्रादेशिक संगठन कहें तो वो अभी उतना मजबूत नहीं है जैसा दूसरे राज्यों में है, ख़ासतौर से उत्तर भारत के या पश्चिम के या पूर्व के राज्यों में है, उस तरह से नहीं है।
दक्षिण में karnataka के बाद निश्चित रूप से कहीं उसका संगठन सबसे अच्छी हालत में है तो वो telangana में है। लेकिन संगठन जितनी अच्छी हालत में है, क्या वो उसे पार्टी को सत्ता में ला सकता है? इस पर एक बड़ा सवालिया निशान है। अब इसमें बहुत कुछ निर्भर करेगा कि पार्टी में अंदर कितनी एकजुटता होती है। मैं जब पार्टी की बात कर रहा हूँ तो मैं राज्य इकाई की बात कर रहा हूँ। राज्य इकाई में कितनी एकजुटता होती है, नेता कैसे मिलकर काम करते हैं। मैंने एक वीडियो में पहले भी कहा था कि जो भाजपा की अच्छाई थी उसे कांग्रेस पार्टी ने अपना लिया, हिमाचल में भी और karnataka में भी, और कांग्रेस की जो बीमारी थी उसे BJP ने अपना लिया। karnataka में भी भाजपा की राज्य इकाई में बिखराव था और telangana में भी अभी बिखराव दिखाई दे रहा है। लेकिन telangana में अभी समय है इसको ठीक करने का, और जाहिर है कि पार्टी के जो शीर्ष नेता हैं उनकी नज़र में ये बात होगी ही, इसको ठीक करने की कोशिश भी की जाएगी। लेकिन कितनी सफलता मिलती है, कितना लोग मन से लगते हैं, इन सब बातों का प्रभाव चुनाव नतीजे पर पड़ेगा। तो telangana की लड़ाई BJP के लिए बहुत ही अहम हो गई है, ख़ास तौर से karnataka की हार के बाद। अगर telangana Bhajpa जीत जाती है तो उसके लिए ये किसी चमत्कार से कम नहीं होगा, क्योंकि यहाँ भी लड़ाई karnataka की तरह लगभग सीधी है। जो स्थिति karnataka में जेडीएस की थी वही telangana में कांग्रेस पार्टी की है। तो कांग्रेस पार्टी कोई बड़ा नुकसान न तो kcr को पहुंचाने की हालत में है, न भारतीय जनता पार्टी को पहुंचाने की हालत में है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के लिए लड़ाई बहुत कठिन है, kcr के लिए भी आसानी नहीं है। kcr को मालूम है कि उनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी बढ़ रही है। चुनाव आते आते उनके 10 साल हो जाएंगे शासन के, 10 साल की एंटी इनकम्बेंसी काफ़ी होती है और उसको उससे पार पाना बड़ा मुश्किल होता है अगर आपके पास कोई नई योजना ना हो, नया विजन ना हो। अभी तक kcr ने वो दिखाया नहीं है। क्या आने वाले महीने, 1.5 महीने, 2 महीने में ऐसा कुछ कर पाएंगे, ये देखने की बात होगी। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। नमस्कार।